Hello friends, welcome to BPSC Darpan. आज हम स्टडी करेंगे मार्च 2022 के Samanya Gyan Darpan के current affairs के बारे में। Samanya Gyan Darpan में समसामयिक महत्वपूर्ण तथ्य नाम से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का एक कलेक्शंस होता है जो एक जगह दे दिए जाते हैं। यदि आप पूरी समसामयिकी यदि समसामयिकी जो महत्वपूर्ण तथ्य है यदि वो पढ़ लेते हैं तो आप समझ लीजिए Samanya Gyan Darpan current affairs का पूरी सार एक महीना का आप पढ़ लिए हैं, इसका स्टडी आप कर लिए हैं। तो उन्हीं सार का हम आज स्टडी करेंगे। तो यहाँ पर मार्च 2022 के Samanya Gyan Darpan के current affairs, जो मुख्य current affairs बुक का जो मुख्य इंपॉर्टेंट current affairs का एक पार्ट है, उसका हम स्टडी करने वाले हैं। इससे पहले इस चैनल पर प्रत्येक मंथ का प्रतियोगिता दर्पण का सम जो स्मरणीय तथ्य के नाम से वहाँ current affairs आते हैं और सार संग्रह का जो कलेक्शंस है वो अपलोड कर दिए जाते हैं और मार्च का भी कर दिए गए हैं। यदि आप अभी तक नहीं देखे हैं तो उसे ज़रूर देख लें। यहाँ पर हम आज स्टडी करेंगे current affairs का, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम स्टडी करेंगे मार्च 2022 के Samanya Gyan Darpan के ही सार संग्रह का, जहाँ 130 जो है जीके जीएस से रिलेटेड क्वेश्चंस का एक कलेक्शन होगा, उसका स्टडी करेंगे। तो चलिए हम इसे स्टार्ट करते हैं। और आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आज के आज इसे अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें। फर्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांस में कोरोना का कौन सा नया वेरिएंट दिसंबर 2021 में पाया गया है? तो यह है IHU, ठीक है, जिसे साइंटिफिकली बता बोले जाते हैं B dot one dot sixty four O dot two. Bharat में पहला ओपन रॉक संग्रहालय जिसे प्राचीन पत्थरों को संग्रहित किया गया है, मतलब जिसमें प्राचीन पत्थरों को संग्रहित किया गया है, का उद्घाटन 6 जनवरी 2022 को कहाँ किया गया है? यह हैदराबाद तेलंगाना में किया गया है। याद रखेंगे यह पहला ओपन रॉक संग्रहालय है जहाँ पर कई हजार साल पुराने पत्थर का कलेक्शंस रखे गए हैं। जबकि आपसे एक एग्जाम में पूछा जाए कि रॉक गार्डन कहाँ पर है, तो रॉक गार्डन चंडीगढ़ में है। आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन 4 मार्च से 3 अप्रैल 2022 तक कहाँ प्रस्तावित है? तो यह न्यूजीलैंड में प्रस्तावित है। शीतकालीन ओलंपिक 4 से 20 फरवरी 2022 को कहाँ आयोजित हो रहे हैं? तो वह बीजिंग चीन में हो रहे हैं, वहाँ अभी चल रहा है ओलंपिक। भारत के निर्वाचन आयोग ने 8 जनवरी 2022 को किन पांच राज्यों में विधानसभा निर्वाचन की तिथियां 10 फरवरी से 7 मार्च घोषित की हैं?
तो यह पांच राज्य है उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा, पंजाब और मणिपुर। इन पांच राज्यों में इलेक्शंस हो रहे हैं। अभिनेत्री अनुष्का शर्मा द्वारा अभिनीत एवं निर्मित कौन सी फिल्म है जो भारत की महिला क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान झूलन गोस्वामी के जीवन से प्रेरित है? तो उस मूवी का नाम है चकदा एक्सप्रेस। और भारतीय हॉकी से रिलेटेड मुझे देख ही चुके हैं, महिला हॉकी से रिलेटेड थे चक दे इंडिया, शाहरुख खान के नेतृत्व में, शाहरुख खान की जिसमें एक्टर थे वो मूवी बनी थी। यहाँ पर चकदा एक्सप्रेस झूलन गोस्वामी के जीवन पर आधारित है और उसमें अभिनेत्री है अनुष्का शर्मा। भारतीय रिजर्व BANK के गवर्नर रहे किस अर्थशास्त्री को बीजिंग चीन स्थित Asian infrastructure investment bank A I I B में 9 जनवरी 2022 को वाइस प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है? तो उर्जित पटेल को। नेक्स्ट क्वेश्चन से देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों को श्रद्धांजलि के लिए 26 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष किस रूप में मनाने की घोषणा 9 जनवरी 2022 को की है? तो वीर बाल दिवस के रूप में। रूस के वैज्ञानिकों के अनुसार कौन सा क्षुद्र ग्रह एस्ट्रॉयड सन 2029 में पृथ्वी के अत्यधिक समीप होकर जाएगा? तो एस्ट्रॉयड का नाम है एपोफिस। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा द्वारा यूरोपीय यूरोपियन एवं कनाडा की स्पेस एजेंसियों के सहयोग से निर्मित हबल टेलीस्कोप से 100 गुनी अधिक शक्तिशाली किस टेलीस्कोप को अंतरिक्ष में जनवरी 2022 में सफलतापूर्वक स्थापित किया है? उस टेलीस्कोप का नाम है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। ये टेली स्पेस टेलीस्कोप तो जानते ही हैं आप, जेम्स वेब इसलिए उसका नाम रखा गया कि नासा के एक पूर्व साइंटिस्ट का नाम जेम्स वेब है, उन्हीं के नाम पर इस टेलीस्कोप का नाम जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप रखा गया है। 10 जनवरी 2022 को दिए गए हॉलीवुड के गोल्डन ग्लोब पुरस्कारों में बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा वर्ग में महिला निर्देशक जेन कैंपियन की किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का पुरस्कार प्राप्त हुआ है? The power of the dog इस मूवी को 3 पुरस्कार मिला है, सर्वश्रेष्ठ मूवी का मोशन एंड पिक्चर ड्रामा वर्ग में, उसके बाद उसी के डायरेक्टर को सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर का और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के तीनों प्राइज जो है the power of the dog को मिला है। 7 जनवरी 2022 को इक्वाडोर के गलापागोस द्वीपों में इसाबेला द्वीप पर कौन सा ज्वालामुखी सक्रिय हो गया है?
वुल्फ वोल्केनो। वुल्फ वोल्केनो जो ज्वालामुखी है, जो इंडोनेशिया में है, वो अब सक्रिय हो गया, मतलब एक्टिव हो गया है। देखिए यहाँ से कई क्वेश्चंस हैं जो आज के टाइम में ट्रेंड है, जो आज के एग्जाम का उस एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। पहला तो यही क्वेश्चंस जो कि अभी मैं आपको बताया हूँ, सेम क्वेश्चंस आपके एग्जाम में डाल देंगे, आंसर होंगे वुल्फ वोल्केनो। दूसरी तरीका यह है क्वेश्चंस पूछने का, सिंपल से पूछ देगा आपसे, वुल्फ वोल्केनो ज्वालामुखी कहाँ पर है? तो यह इक्वाडोर में है। तीसरी क्वेश्चन से इस आपसे ये पूछ सकता है, इसाबेला द्वीप इनमें से किस देश में है? तो इक्वाडोर में है। कि इसाबेला द्वीप भी रिसेंटली चर्चा में रहा है। ये इसाबेला द्वीप एक्चुअली गलापगोस द्वीप समूह का एक द्वीप है जो इक्वाडोर में है। तो ये भी एग्जाम में पूछा जाएगा, जा सकता है कि गलापगोस द्वीप समूह किस देश में है? तो ये, ये भी इक्वाडोर में है। जैसे कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह है जिसमें कई द्वीप हैं, ठीक है। तो इस तरह से है इसाबेला द्वीप गला, गलापगोस द्वीप समूह में है, जो गलापगोस द्वीप समूह इंडोनेशिया के कब्जे में है। विश्व में हिंदी भाषा के प्रचार प्रसार के लिए विश्व हिंदी दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है, यह 10 जनवरी को मनाया जाता है। सर्बिया के किस प्रति प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी का ऑस्ट्रेलियन ओपन से पहले जनवरी 2022 में ऑस्ट्रेलिया पहुंचने पर वीजा रद्द कर दिया गया तथा बाद में न्यायालय ने बहाल किया, मतलब उसका बाद में वीजा तो रद्द जो था उसको वापस दे दिया गया, मतलब सिंपल था जो ऑस्ट्रेलियन ओपन नहीं खेल पाया। तो यह सर्बिया के प्लेयर है नोवाक जोकोविच। भारतीय नौसेना में लगभग तीन दशक तक सेवा देने के पश्चात किस स्वदेश निर्मित युद्धपोत को 23 दिसंबर 2021 को सेवा मुक्त किया गया? तो I N S Khukri. रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा विकसित किस मिसाइल का लगातार दो बार 22 और 23 दिसंबर 2021 को सफल परीक्षण किया गया? यह है प्रलय मिसाइल। इस मिसाइल का नाम है प्रलय। दूसरा क्वेश्चन और है, एग्जाम में एक एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, रिसेंटली एक एग्जाम हुआ था उसमें एक क्वेश्चन पूछा दिए पूछ दिया कि लगातार चौबीस ट्वेंटी फोर आवर के अंदर में किस मिसाइल का दो बार परीक्षण हुआ है? तो यह प्रलय मिसाइल है, ये बाईस और तेईस दिसंबर को हुआ है, लेकिन चौबीस घंटा के अंदर अंदर यह परीक्षण हो चुका है। तो ट्वेंटी फोर आवर में दो बार परीक्षण प्रलय मिसाइल का पहली बार हुआ है।
भारत में कोलकाता की किस पूजा को यूनेस्को ने अपनी मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में दिसंबर 2021 में सम्मिलित किया है? यह दुर्गा पूजा को। दिसंबर 2021 में झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रख, रख क्या रखा गया है? तो वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। भारत और रूस के सहयोग से बनी ब्रह्मोस मिसाइल के निर्माण के लिए उत्पादन इकाई का शिलान्यास उत्तर प्रदेश में दिसंबर 2021 में कहाँ किया गया? लखनऊ में। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारत के किस पड़ोसी देश के 50वें विजय दिवस समारोह में भागीदारी के लिए दिसंबर 2021 में यात्रा की? तो वह देश है बांग्लादेश। अमेरिकी फोर्ब्स अमेरिकी पत्रिका फोर्ब्स द्वारा दिसंबर 2021 में जारी विश्व की 100 शक्तिशाली महिलाओं की सूची में पहला स्थान किसका है? यह पहला इसका है मैकेंजी स्कॉट का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक जनवरी 2022 से कौन से पांच राष्ट्र दो वर्ष के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य बने हैं? तो ये पांच राज्य है अल्बानिया, ब्राजील, घाना, गैबोन और यूएई। जैसे कि अल्बानिया यूरोप से है, ब्राजील दक्षिण अमेरिका से है, घाना और गैबोन ये दोनों अफ्रीकी महादेश से हैं, जबकि संयुक्त अरब अमीरात यूएई एशिया महाद्वीप से हैं और एक अरेबियन कंट्री हैं। 30 दिसंबर 2021 को घोषित साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 में हिंदी भाषा में सम्राट अशोक नाट्य रचना के लिए किस साहित्यकार को देने की घोषणा किया गया है? तो वह है दया प्रसाद सिन्हा को। साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी भाषा में दया प्रसाद सिन्हा को दिया गया है उसके रचना सम्राट अशोक के नाटक के लिए। ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन बीबीसी द्वारा 19 दिसंबर 2021 को personality personality of the year पुरस्कार किस युवा ब्रिटिश महिला खिलाड़ी को प्रदान करने की घोषणा की गई है? एमा रादुकानु को। लास्ट यूएस ओपन महिला वर्ग में एमा रादुकानु ही जीती थी। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को भारत के किस पड़ोसी देश ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ ड्रुक ग्यालपो देने की घोषणा दिसंबर 2021 में की है? तो वह देश है भूटान। अमेरिका की पत्रिका टाइम ने किस किसे 2021 पर्सन ऑफ द ईयर चुना है? तो यह एलन मस्क को चुना चुना है।
आप जानते हैं स्पेस एक्स कंपनी का ऑनर है एलन मस्क, उन्हें ही चुना गया है। भारत के RAILWAY बोर्ड के चेयरमैन 1 जनवरी 2022 से किसे नियुक्त किया गया है? यह विजय कुमार त्रिपाठी को नियुक्त किया गया है। यह भारतीय RAILWAY बोर्ड के चेयरमैन सह सीईओ हैं। यदि आपके एग्जाम में पूछा जाए चेयरमैन कौन है, तब भी विजय सॉरी विनय कुमार त्रिपाठी हैं। सीईओ कौन है, तो ये भी विनय कुमार त्रिपाठी हैं। यदि क्वेश्चन ऐसे हो चेयरमैन सह सीईओ कौन है, तब भी विनय कुमार त्रिपाठी होंगे। पहले RAILWAY बोर्ड में ओनली चेयरमैन होते थे, उन्हीं चेयरमैन पोस्ट को अब चेयरमैन सह सीईओ नियुक्त बोल रहे हैं, मतलब कि चेंज किए गए हैं। तो पर्सन एक ही हैं, Vinay Kumar Tripathi. Federation of Indian chamber of commerce का नया चेयरमैन सत्र 2021-22 के लिए दिसंबर 2021 में किसे नियुक्त किया गया है? यह संजीव मेहता को चेयरमैन नियुक्त किया गया है, फिक्की का चेयरमैन। यह हमारा march 2022 के Samanya Gyan Darpan का एक current affairs का पार्ट कंप्लीट हुआ। हम नेक्स्ट वीडियो में Samanya Gyan Darpan के ही सार संग्रह लेकर के आएंगे। यह अगले वीडियो कल अपलोड कर दिए जाएंगे। और यदि हमारा अगला वीडियो आप देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए और उसे आप देख सकें और एडवांटेज ले सकें।